नमस्कार दोस्तों, आपके सामने एक वर्ड लिखा हुआ है रेग्युलेटिंग एक्ट। कई बार आपने पढ़ा हुआ है कि रेग्युलेटिंग एक्ट 1773 में आया था। बिल्कुल सही पढ़ा है कि 1773 ये वो समय है जब जैसे रेगुलेटर होता है ना, तो वैसे ही ईस्ट इंडिया कंपनी की हरकतों को रेगुलेट करने के लिए ब्रिटिश पार्लियामेंट ने एक एक्ट पारित किया था जिसको इतिहास के पन्नों में रेग्युलेटिंग एक्ट कहते हैं। जनरली हम क्या पढ़ते हैं, जनरली हम ये पढ़ते हैं कि रेग्युलेटिंग एक्ट के प्रावधान क्या हैं। बिल्कुल सही बात है, वहाँ से क्वेश्चन भी आते हैं। लेकिन अभी आपको हम ये बताएंगे कि रेग्युलेटिंग एक्ट आया क्यों था, वाई, क्या ज़रूरत पड़ गई थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी की हरकतों को रेगुलेट करने की। मतलब ऐसी कौन सी कंडीशन पैदा हुई थी, ऐसी कौन सी परिस्थितियां पैदा हुई थी कि ब्रिटिश सरकार को ज़रूरत पड़ गई थी कि ईस्ट इंडिया कंपनी की हरकतों को रेगुलेट किया जाए। बात तो समझने लायक है। ऐसा क्या कांड कर दी थी ईस्ट इंडिया कंपनी? तो ईस्ट इंडिया कंपनी ने क्या कांड किया था जिसके चक्कर में उसकी हरकतों को रेगुलेट, क्योंकि जब तक आप कोई कांड नहीं करते हो घर वाले कभी भी आपकी हरकतों को रेगुलेट नहीं करते हैं, और जब आप कोई बड़ा कांड कर देते हो तो उसके बाद ही कम घर वाले आपकी हरकतों को चेक करते हैं, रोकते हैं, बैलेंस करते हैं या रेगुलेट करते हैं, उसी को आम भाषा में। तो आसान भाषा में समझते हैं कि रेग्युलेटिंग एक्ट आने के क्या-क्या कारण थे जिसकी वजह से ये आना पड़ा। देखो बहुत सिंपल सी बात है बाबू, बहुत सिंपल सी बात है। इसका अगर तुम बैकग्राउंड जानोगे तो बैकग्राउंड शुरू होता है बंगाल से। तुम जानते हो कि जो बंगाल के नवाब थे सिराजुद्दौला था कि नहीं, तो बंगाल के नवाब सिराजुद्दौला को 1757 में प्लासी के युद्ध के बाद मरवा दिया गया था। और जब सिराजुद्दौला को मरवा दिया गया था, सिराजुद्दौला के बाद में वो धोखेबाज, गद्दार और बस इतना ही कह सकते हैं। तो वो गद्दार, वो धोखेबाज, खंजर भोगने वाला उस मीर जाफ़र जब बंगाल का नया नवाब बनता है सिराज की हत्या करने के, हत्या करवाने के बाद, तो मीर जाफ़र जब गद्दी पर बैठता है तो मीर जाफ़र अंग्रेज़ों का एहसान भी तो चुकाएगा। और एहसान चुकाते हुए उसने कहा कि आज के बाद ईस्ट इंडिया कंपनी को जो बंगाल, बिहार, उड़ीसा में कर नहीं चुकाना पड़ता है ना, अब उस कंपनी को, उस कंपनी के जो कर्मचारी हैं, तो क्या बोला मीर जाफ़र ने? मीर जाफ़र ने बोला कि जो ईस्ट इंडिया कंपनी है उनके जो कर्मचारी हैं वो अपना निजी व्यापार कर सकते हैं, और जब वो निजी व्यापार करेंगे, कंपनी के कर्मचारी, कंपनी के एम्प्लॉय जब अपना निजी व्यापार करेंगे, अपना पर्सनल ट्रेड करेंगे, तो पर्सनल ट्रेड करते समय उन्हें बंगाल में, बिहार में, उड़ीसा में सिंगल पेनी भी नहीं खरीदनी है टैक्स के फॉर्म में। अब ईस्ट इंडिया कंपनी को भी टैक्स नहीं देना था और कंपनी के कर्मचारी को भी टैक्स नहीं देना था। तो कंपनी के कर्मचारी जो है वो कंपनी के पैसे पे, ईस्ट इंडिया कंपनी के पैसे पे भारत में आते, भारत में रुकते, भारत में खाना खाते, भारत में ऐशो आराम करते, सब कुछ कंपनी, कंपनी के पैसों पे करते, लेकिन कंपनी के नाम पे एक भी काम नहीं करते।
कंपनी के नाम पे कोई बिजनेस नहीं हो रहा था, इसीलिए कि कंपनी के कर्मचारी तो लगातार अमीर हो रहे थे, लेकिन कंपनी लगातार घाटे में जा रही थी। क्योंकि जब कंपनी के नाम पे बिजनेस ही नहीं होगा, सारा बिजनेस पर्सनल होगा, तो फिर कंपनी में तो घाटे में जाएगी जाएगी। तो कंपनी लगातार घाटे में जा रही थी। दूसरा, कंपनी के कर्मचारी के अमीर होने के पीछे कारण क्या था? कंपनी के कर्मचारी लगातार इसलिए अमीर हो रहे थे क्योंकि ये लोग बंगाल के नवाब से पैसा पाए थे, कर्नाटक के नवाब से पैसा पाए थे, हैदराबाद के नवाब से पैसा पाए थे, किसी से 20 लाख, किसी से 25 लाख, किसी से 1 करोड़, किसी से 50 लाख पैसा पाए थे। और सारा पैसा कहाँ रख लेते थे? अपनी जेब में, कुछ अपने पीछे वाली जेब में रख लेते थे। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? ये बहुत अमीर हो रहे थे और कंपनी लगातार घाटे में जा रही थी, क्योंकि कंपनी, कंपनी को ना तो राजाओं से पैसा मिल रहा है ना व्यापारियों से, मतलब एम्प्लॉय इनके नाम पे व्यापारी नहीं कर रहे थे, इसीलिए एम्प्लॉय जो है लगातार अमीर हो रहे थे और कंपनी लगातार घाटे में जा रही थी। और इसी बीच में एक बवाल हो गया। बवाल क्या हुआ? बवाल ये हो गया कि 1770 के आसपास ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, दुनिया की सबसे अमीर कंपनी है, है ना, उसने बैंक ऑफ लंदन से, बैंक ऑफ लंदन इंग्लैंड का सबसे बड़ा बैंक था, उसे 10 मिलियन पाउंड मांग लिए। भैया हमको 10 मिलियन पाउंड का लोन चाहिए। और जैसे ही कहा कि 10 मिलियन पाउंड का लोन चाहिए, भाई साहब आग लग गई ब्रिटिश पार्लियामेंट में। क्योंकि बैंक ऑफ लंदन ने बोला भाई पार्लियामेंट को कि भाई 10 लाख पाउंड मांग रही है, दस, दस जो है 10 मिलियन पाउंड मांग रहे हैं। ब्रिटिश पार्लियामेंट ने कहा पागल वागल हो गए हैं सबके सब, इतना पैसा छापे पड़े हैं, उस छापे पैसे छापने के बाद कह रहे हैं कि लोन चाहिए, पागल हो गए हैं, क्या चल रहा है वहां पर? बात समझ में आई कि नहीं आई? भाई जो करोड़ों रुपए छाप रहा है, लाखों रुपए छाप रहा है, और वो लोन हमसे मांग रहा है, हमसे लोन मांग रहा है। और लोन मांगने की जरूरत भी थी क्योंकि कंपनी दिवालिया हो गई थी। तो जब लोन मांगना शुरू किया तब समझ में आया कि कुछ न कुछ तो कंपनी के अंदर गड़बड़ चल ही रहा है। और दूसरा, कंपनी की हरकतों को इसलिए भी रेगुलेट करना पड़ा, एक तो लोन आ गया बीच में कि भाई लोन मांग रही कंपनी, इसका मतलब कुछ गड़बड़ चल रहा है। दूसरी बात यह है कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में केवल व्यापार थोड़ी ना कर रही थी, ये भारत की राजनीति में हस्तक्षेप कर रही थी। और ना केवल हस्तक्षेप कर रही थी दोस्त, इन्होंने तो बंगाल पे कब्जा भी कर लिया था। प्लासी और बक्सर के बाद इन्होंने बंगाल पे कब्जा किया था। अगर ये ट्रेड कर रही होती तो ब्रिटिश पार्लियामेंट हस्तक्षेप क्यों करती? तुम ट्रेड करने के साथ साथ भारत पे कब्जा भी तो कर रहे हो, इसीलिए ब्रिटिश पार्लियामेंट को बीच में आना पड़ा। हम तुमको रेगुलेट करेंगे कि भैया क्या कर रहे हो, कैसे कर रहे हो, देखना पड़ेगा। दूसरा, इन ईस्ट इंडिया कंपनी की वजह से, ईस्ट इंडिया कंपनी ने जब बंगाल पे कब्जा किया तो उसकी वजह से बंगाल में बहुत सारे लोगों की मौत हो गई। आपने सुना है कि 1669 के आसपास ग्रेट फेमाइन पड़ा था बंगाल में, जिसमें बंगाल की एक तिहाई जनसंख्या मारी गई। और इन बदतमीज़ों की वजह से ऐसा हुआ था, ईस्ट इंडिया कंपनी की वजह से ऐसा हुआ था। तो इसकी वजह से बदनामी भी हो रही थी ब्रिटिश पार्लियामेंट की कि अंग्रेज़ जहाँ जाते हैं वह बर्बादी फैलाते हैं, इसीलिए भी रेगुलेटिंग एक्ट आया।
कंपनी घाटे में है, कंपनी बर्बाद हो चुकी है, कंपनी कर्मचारी अमीर हो रहे हैं, इसलिए रेग्युलेटिंग एक्ट आया। इसलिए रेग्युलेटिंग एक्ट आया कि अपनी कंपनी के कर्मचारी जो है वो व्यापार थोड़ा कर रहे थे, वो भारत की राजनीति में हस्तक्षेप कर रहे थे। और ना केवल हस्तक्षेप कर रहे थे बल्कि भैया जो है कब्जा भी करके बैठे थे, इसकी वजह से लाखों लोगों आ, बहुत सारे लोगों की मौत हो गई थी। एक अंतिम कारण जिसमें हमारा ध्यान नहीं जाता है, रेग्युलेटिंग एक्ट आने का सबसे बड़ा एक कारण एक ये भी था कि इंग्लैंड की बहुत, इंग्लैंड के अंदर जाके देखिएगा उस समय इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका था। ये क्या होता है, हिंदी में कहते हैं औद्योगिकीकरण। और आसान भाषा में इंग्लैंड वो देश था जहाँ पे सामान को, किसी भी वस्तु को हाथों से जगह पे मशीन से बनाया जा रहा था। बड़ी-बड़ी मशीनें लगी थी और ढेर सारा सामान बनाया जा रहा था, जिसकी वजह से इंग्लैंड में बहुत सारी कंपनियां बन गई थीं। और वो कंपनियां जो बनी थी जिनके पास में ढेर सारा प्रोडक्ट था, वो अपने प्रोडक्ट को भारत के मार्केट में बेचना चाहते थे। लेकिन ये जो ईस्ट इंडिया कंपनी है, इस ईस्ट इंडिया कंपनी के पास से मोनोपोली थी, एकाधिकार था। इंग्लैंड के एक राजा थे जेम्स प्रथम, जिन्होंने 1609 में बोल दिया था कि ईस्ट इंडिया कंपनी भारत जाके व्यापार करेगी और इंग्लैंड से कोई और कंपनी भारत जाके व्यापार कर नहीं सकती, और इसको आजीवन के लिए ऐसा कर दिया था। इसीलिए अगर किसी इंग्लैंड की कंपनी को भारत आना है तो इनकी मोनोपोली को तोड़ना होगा, और मोनोपोली को तभी तोड़ सकते हैं जब British parliament East India company की हरकतों को या उनके मामले में इंटरफेयर करे या रेगुलेट करे। वो लगातार दबाव बना रही थी, हमको भी जाना है, हमको भी जाना है, हमको भी जाना है, एक बार जाने का मौका दो, प्लीज़ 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 जाने का मौका दो हमको। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो ब्रिटिश पार्लियामेंट के ऊपर बहुत दबाव था वहाँ की उद्योग का, वहाँ की इंडस्ट्रीज़ का कि सर इनकी हरकतों को रेगुलेट कीजिए, हमको भी जाने का मौका दीजिए। लेकिन ईस्ट इंडिया कंपनी को पता था ये सब हमारी मोनोपोली तोड़ेंगे, तो विटामिन एम दे दिया। ब्रिटिश पार्लियामेंट के बहुत सारे मंत्रियों को विटामिन एम, ये सुना नहीं होगा विटामिन एम, मनी, पैसा, A B C D E F G H तो यूं ही बदनाम है। असली विटामिन जो होता है विटामिन एम होता है। किसी को विटामिन एम दे दे, पैसा दे दे, तो वो जो, जो मरता हुआ आदमी है दो मिनट के लिए जी जाएगा, क्योंकि विटामिन एम में बहुत ताकत होती है। समझ में आया कि नहीं आया? इसलिए घूस पकड़ा दी थी, इसीलिए फिर उनकी हरकतों को रेगुलेट नहीं कर पाए। इसीलिए जब ईस्ट इंडिया कंपनी को रेगुलेट करने के लिए बेसिकली कमेटी बनी थी, Lord North committee. Lord North basically वहाँ के पीएम थे, उनकी अध्यक्षता में जब कमेटी बनती है तो उसमें बहुत सारे लूप होल जान के डाले गए थे, क्योंकि उनको पैसा मिल गया था।
समझ में आया कि नहीं आया? तो याद रखिएगा कि 1773 में रेग्युलेटिंग एक्ट लाने के पीछे कई कारण हैं। पहला है कि कंपनी के कर्मचारी लगातार अमीर हो रहे थे, कंपनी घाटे में जा रही थी, बर्बाद हो चुकी थी, खोखली हो गई थी, पैसे की ज़रूरत थी, इसीलिए करप्शन बाहर आ गया। दूसरा, वो भारत में न केवल व्यापार कर रहे थे बल्कि राजनीति में हस्तक्षेप कर रहे थे, और न केवल हस्तक्षेप कर रहे थे, कब्जा भी कर लिए थे बंगाल के ऊपर। तो सर उसके बाद इस, इस कब्जे के चक्कर में उन्होंने बहुत सारे लोगों को मरवा दिया या डेथ हुई उनकी वजह से, उन्हीं की वजह से डेथ हुई है। और इंडस्ट्रियलाइजेशन हो चुका था तो बहुत सारी कंपनियां भारत आने के लिए ललाई थी, सर हमको भी भारत जाके व्यापार करने का मौका मिलना चाहिए। ठीक है, आशा करता हूं कि आपको ये समझ में आया होगा कि 1773 में रेग्युलेटिंग एक्ट आया क्यों था। अगली वीडियो में आपको मैं ये समझाने की कोशिश करूंगा कि रेग्युलेटिंग एक्ट के प्रावधान क्या थे, ऐसे कौन से प्रावधान थे जिसको आपको समझना चाहिए। मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आप जहां भी हैं इस वीडियो को ढेर सारा शेयर करिएगा अपने दोस्तों के बीच में, इसे ढेर सारा प्यार दीजिएगा। कोई शिकायत हो तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा जिसको मैं इम्प्रूव कर सकूं। और बस लाइक कर लीजिएगा, सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने का फ़ायदा ये होता है, जैसे हम लोग कोई चैनल देखते हैं अच्छा लगता है तो वो चैनल पे कुछ नया कंटेंट आए वो हम देखना चाहते हैं, इसे सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल बटन को दबा दीजिएगा। ठीक है, thank you so much, keep learning, bye bye, take care.